दोस्तो इस वीडियो पे आपको सिखाऊंगा आप कैसे फ्री में वेबसाइट बना सकते हो दोस्तो पिछली वीडियो में बताया था आप कैसे फ्री में डोमेन ले सकते हो तो मैंने जैसे की बाता आया था एक website बनाने के लिए आपको एक domain खरिदना परेगा एक hosting खरिदना परेगा और एक theme खरिदना परेगा तो इस वीडियो में आपको बिल्कुल फ्री में वेबसाइट कैसे बना सकते हो यह दिखाऊंगा और साथे साथ इसके लिए जे होस्टिंग होता है वो आपको 100% फ्री में मिलेगा तो चलिए शुरू करते हैं और भी टेक्नलजी वाला टेस्ट पाने के लिए आप हमारे चैनल मॉवी केक्स को सब्सकाइब करें उसके बाद बेल आइकन को भी दाबा दीजिए आप हमारे चैनल की सारी नोटिपिकेशन उस्तो पहले आप गूगल ब्लोगर की वेबसाइट में आ जाईए देख सकते हैं ब्लोगर नाम की एक वेबसाइट है ब्लोगर.com यह गूगल फ्री में वेबसाइट प्रोवाइट करते हैं इसलिए मैं इस ब्लोगर से दिखा रहा हूँ क्योंकि आप गूगल ब्लोगर से बानाएंगे तो जल्दी जल्द आपको वेबसाइट में रैंक मिलेगा ज्यादा ट्राफिक आएगा देख सकते हैं गूगल ब्लोगर साइट ओपेन हो गया है उपर में साइन इन का बटन है इस पर क्लिक करें आप जीस इमेल आइडी से खुलना चाते हैं अपने साइट उस इमेल आइडी पर लॉग इन हो जाईए इसके लिए आपको एक गूगल एकाउंट होना जरूरी है आप दूसरी आकाउंट से नहीं खुछ सकते हैं उसके बाद मेरा दूसरा अकाउंट में खोल लेता हूँ इसके साइट का एड्रेस टाइप करें साइन इन पर उसके बाद नेक्स सब्सक्राइब क्लिक करें और गूगल में जो पास्वाड्र आप दिये हो आपके खुल रहा है देख सकते हैं आपके ब्लॉगर साइट में प्रोफाइल दिखा रहा है गूगल प्लास के साथ एटच करेंगे या ब्लॉगर का अपना प्रोफाइल बनाएंगे तो मैं क्रियेट लिमिटेड ब्लॉगर प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ गूगल प्लास में करेंगे तो डायरेक्ट प्लास में जाएगा तो आप देख सकते हैं इसके साइट का आप उपर में साइट में जो नाम देना चाते हैं वो साइट का नाम दे दीजिए डॉट कॉम नहीं दीजिए आपके साइट का खाली नाम दे दीजिए मैं इस नाम से ख इस पर create new blog इस पर क्लिक करेंगे करने के बाद उपर में साइट का नाम दे दीजिए आपके ब्लॉगर का नाम जो भी रखना चाहते है आप अपनी मर्जी से दीदीजिए नीचे एड्रेस का बटन है सब्सक्राइब ब्लॉग लेटास से ही दीजिए देख सकते हैं नीचे है आपके साइट का एड्रेस दे दीजिए जो भी एड्रेस देंगे उसके बाद .blogspot.com आएगा तो इसमें इसको आप बाद में कास्टोमडोमेन.com.net.org जो भी आपने मर्जी से लगा सकते हो तो यह एड्रेस आवेलेबल है देख सकते है यह डॉट ब्लॉग स्पोट है इसमें आप डाइरेक्ट दूसरे नेम दे सकते हो उसके बाद क्रियेट एब लॉग इसपे क्लिक करें करने के बाद साइट रेडी हो गया है इसमें गोगल डॉमेन एड्र करने को बोल रहा है क्यूंकि गूगल आपना डॉमेन बेशते है दो थेंक्स कर देता हूँ उसके बाद View Block पर जाएए देख सकते हैं आपके वेबसाइड रेडी है बेसिक सा वेबसाइड रेडी है इसको आप कास्टोमाइज कर सकते हो जैसे कि इसका थीम आप चेंज कर सकते हो गूगल ब्लॉगास से आपको फ्री में थीम मिलेगा इसमें जाएंगे जाने के बाद साइड में आएंगे जो थीम का अप्षान है इस पर क्लिक करें ले आओ थीम पर आएंगे तो इसमें नीचे बहुत सारे थीम दिखाड़ा है आपको 100% फ्री में मिलेगा इसके लिए एक पैसे भी नहीं लगेगा पर मैं रेकोमेंड करूंगा आप पार्चेस करिए कोई भी थीम को पेट थीमी उसके कीजिए क्योंकि इससे गूगल एसीयों का फर्क परता है तो आप कोई भी एक थीम को चॉइस कीजिए उसके बाद देख सकते हैं इसके प्रीव्यू ऐसा दिखेगा यह अच्छे लग रहे हैं उसके बाद एपलाई टू ब्लॉग पे क्लिक करें और एपलाई हो गया इसको रिफ्रेस करिए करने के बाद देख सकते हैं आपके वेबसाइट यह है इस वेबसाइट में आप अपने पोस्ट कर सकते हैं कोई भी लिखा इसमें दे सकते हैं कोई भी चीज़ इसमें आप पोस्ट कर सकते हैं कारने के लिए create a post इस पर क्लिक करें लोडिंग हो रहा है और इस पर कोई भी कुछ भी लिखिये आप जो भी आप लिखना चाहते हैं जैसे की वेलकाम टू पतंजली वेलकाम पतंजली यह लिख रहा हो पावर्डवाई बावा रामदेब उसके बाद पाब्लिश पर क्लिक करें देख सकते हैं पोस्ट आ गया है आप होमपेज को रिप्रेस करिए देख पाएंगे अपने पोस्ट देख सकते हैं आपने उपर पे वेलकाम टू पतंजली टेलीकम और भी बहुत कस्टोमाईजेशन है तो इसके लिए आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगा तो इससे आप बेसिक सा वेबसाइट बाना स कर सकते हो और इस वेबसाइट को डॉटीन.com डॉमेन के साथ एड़जस्ट कर सकते हो इससे गूगल एड्सेंस का यह आप्शन है आड्निंग पे जाएंगे जाने के बाद देख सकते हैं गूगल एड्सेंस का एड लगा हुआ है इससे आप लगा सकते हैं इसके बारे में आलाक सा वीडियो बनाऊंगा तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए थैंक्यू और गुडबाई